हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? सबसे पहले कंग्रेचुलेशन मेरी तरफ से केसीसी की पूरी टीम की ओर से उन बच्चों के लिए जो क्या है सी एस डबल टी का जो एग्जाम है कल वो पास हो चुके हैं, अब वो नेक्स्ट स्टेज पे पहुंच चुके हैं। तो मेरी तरफ से और पूरी केसीसी की पूरी टीम की ओर से आपको बेस्ट विशेज आपके नेक्स्ट स्टेज के लिए, नेक्स्ट स्टेप के लिए। तो ICSI का बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आया है जिसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है अपडेटेड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है जो बच्चे पास हुए हैं। ठीक है, इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल बताना, बताने वाला हूं, उसमें सब कुछ इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होगी। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा बच्चों, तभी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होगी, अदरवाइज आप कमेंट में क्वेरी पूछते रह जाओगे। इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा और पूरी देखिएगा विदाउट एनी स्किप किए। ठीक है, तो चलिए, ये आपकी ICSI की वेबसाइट में मैं पहुंच चुका हूं। इसमें कंप्लीट पहले सबसे नंबर पे नोटिफिकेशन आया हुआ है सबसे लेटेस्ट। ठीक है, registration has been commenced for the CS executive for student who have pass the C S double T exam. ठीक है जी, अब मैं इस नोटिफिकेशन पे क्लिक करता हूं तो हम यहाँ पर ये नोटिफिकेशन का पेज है। ठीक है, ये पूरी कंप्लीट छः पेजेस की नोटिफिकेशन आई है। अब इसमें क्या-क्या बताया गया है आपको मैं सम अप करके बताता जाता हूँ फटाफट। सबसे पहले आपको कंग्रेचुलेशन दिया गया है कि आपको सी एस डबल टी पास होने पर बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन। उसके बाद बताया गया है जो आपका सात और मई को अपने एग्जाम दिए थे उसका रिजल्ट नौ अपना अठारह मई को कल आ गया है। और आपको बताया गया है कि जो रजिस्ट्रेशन जो मैंने हाईलाइट की हुई है ये लाइन कि आपको रजिस्टर करवाना है CS Executive प्रोग्राम के लिए कब तक, ऑन और बिफोर द थर्टी फर्स्ट मई 2022। अगर आप दिसंबर में बोथ मॉड्यूल के लिए in order to appear in the both module of the executive programme. ठीक है जी, चाहे आप, अ, एक मॉड्यूल दें चाहे आप दो मॉड्यूल दें, कोई बात नहीं, पर आपकी जो फीस है पूरी बोथ मॉड्यूल की पहुंच जाएगी। ठीक है, इकतीस मई तक आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है। ठीक है, उसके बाद आगे आते हैं, आप फीस कितनी होगी, रजिस्ट्रेशन फीस कितनी होगी। जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं उनकी 8500 है, एससी और एसटी के लिए हाफ फीस है 4250, और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं उनके लिए 2000 रुपये होगी। और वार्ड या widow of martyr of Indian army, Indian air force, Indian navy, all paramilitary force, इन सभी के लिए 100% एग्जाम्पशन है रजिस्ट्रेशन के लिए। ठीक है जी, और जो, अ, personnel of Indian army, Indian air force, Indian navy, all paramilitary force with permanent disability as a result of participating in the act of war and missions. ठीक है जी, और स्टूडेंट जो यूटी एरिया से, जम्मू कश्मीर एंड लेह लद्दाख से, लद्दाख से सॉरी आते हैं, और I C I, I C L S officer and official ministry of corporate affairs, इनके लिए पूरी 100% एग्जाम्पशन है और इनके लिए 50% सर्विस और retired personnel of Indian army, Indian air force, Indian navy, all military, paramilitary forces, और जो स्टूडेंट सबसे इंपॉर्टेंट स्टूडेंट जो north in north eastern state से आते हैं, जैसे कि अंडमान निकोबार आइलैंड, लक्षद्वीप एंड हिमाचल प्रदेश।
ठीक है जी, इनको 50% की रजिस्ट्रेशन की वेवर है। ध्यान से सुनिएगा इन चीज़ों को, ठीक है ना। अब इसके अलावा, इसके अलावा आपको एक और फी पे करनी पड़ती है थोड़ी सी, वो क्या है, आपको thousand rupees pre examination test की फीस देनी होती है, ठीक है जी, और छः सौ रुपये आपको देने होते हैं वन डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम के। इसके अलावा मान लीजिए कोई एस सी एस टी का है, उसको फोर टू फाइव ज़ीरो इसके रजिस्ट्रेशन के देने पड़ेंगे, plus one thousand rupees pre examination test के, प्लस छः सौ रुपये ओ डी ओ पी के देने पड़ेंगे, ठीक है जी। और प्री एग्जामिनेशन टेस्ट के बारे में बताया हुआ है डिटेल जो है, मैं आपको वैसे भी आपको इसकी वीडियो बहुत अच्छे से बनाई हुई है कि कैसे कैसे आपको अपेयर करना है, ठीक है। इसकी डिटेल मैं आपको इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है जी। तो ये होगी कंप्लीट डिटेल, ठीक है। और कहते हैं please note that registration application has to be submitted through online mode only through the remittance of registration fees, ठीक है जी। ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन नहीं होगा। उसके बाद ये आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर दिया हुआ है, आप ICSI की वेबसाइट पे जाओगे, इसके लिए भी आपको ये आ, देखने की ज़रूरत नहीं है, इसका मैं लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपसे, वहाँ वहाँ आप पूरा कंप्लीट प्रोसीजर रजिस्ट्रेशन का देख सकते हैं, ठीक है जी। रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसीजर आपको वहीं पर दिखाई देने को मिल जाएगा, कंप्लीट डिटेल। तो कुल मिला के ये चीज़ों की आपको अपडेशन आई है। और जैसे कि आपको पता है, जिन बच्चों को नहीं पता कि ये रजिस्ट्रेशन फीस के बारे में हो गया, ठीक है, एग्जाम्पशन कितनी मिलने वाली है, लास्ट डेट क्या है, सब कुछ हो गया, ठीक है। सब्जेक्ट्स कितने होते हैं, सब्जेक्ट आपके मॉड्यूल वन में चार, मॉड्यूल टू में चार होते हैं, और जो बोथ मॉड्यूल है देना चाहिए फोर्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट वही सी एस डब्ल्यू टी वाला क्राइटेरिया है, ठीक है ना। फोर्टी परसेंट हर सब्जेक्ट में चाहिए और फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट चाहिए आपको सिंगल मॉड्यूल क्लियर करने के लिए, ठीक है बच्चों। इसके अलावा इसके अलावा अगर आप क्लासेस बाय करना चाहते हैं, CS Executive की वीडियो लेक्चर बाय करना चाहते हैं, तो हमारे KCC tutorials के पैनल पे सिर्फ लिमिटेड पीरियड के लिए ऑफर है। जो सी एस डब्ल्यू टी मई में पास हुए हैं उनके लिए सिर्फ कुछ पीरियड के लिए ऑफर है, ठीक है, लिमिटेड पीरियड के लिए। जो आपका पूरा का पूरा मॉड्यूल है सेवन ट्रिपल नाइन में, और बोथ मॉड्यूल जो है वो only thirteen thousand nine hundred ninety nine में, मतलब मात्र फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ में, ठीक है। और इसमें ये नहीं, बिल्कुल लेटेस्ट रिकॉर्डिंग्स होगी, कोई पिछले तीन चार पाँच साल पुरानी रिकॉर्डिंग नहीं होगी, बिल्कुल लेटेस्ट रिकॉर्डिंग होगी, ठीक है। प्लस आपको सॉफ्ट कॉपी नोट्स मिलेंगे, प्लस टेस्ट सीरीज होगी जो एमसीक्यू वाले सब्जेक्ट हैं उसी के अंदर ही इंक्लूड होगी, फ्री ऑफ कॉस्ट, इसके कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं होंगे, ठीक है। और प्लस इसके साथ जो अमेंडमेंट्स वगैरह होती हैं लास्ट में, सॉरी जो रिवीजन सीरीज होती है, हम लोग हर सेशन में at the end of the month, ठीक है, लास्ट एक महीना रिवीजन करवाई जाती है पूरे सिलेबस की, और डाउट सेशन भी साथ साथ अपना weekly two days in a week लिया जाता है, डाउट्स भी साथ साथ लिए जाते हैं चैप्टर के, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को Subscribe करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you.